अगर ये सबना नहीं तो क्या है खुदी में खुद को देखता हूँ लेकिन फिर भी कभी खुद में खुद को नहीं देख पाता अगर ये मजाग नहीं तो क्या है सपने में भी सपनों की दुनिया में रहता और उन सारे सपनों के सच होने के सपने में जीता अगर ये सपनों की लहर नहीं तो क्या है खुद से ही खुद को बना कर खुदी से खुद को मिटा कर खुदी में मिल जाता अगर ये खुद से खुद की लडाई नहीं तो क्या है जाग ना तो चाता मगर डर है कि अपनों सब कुछ खो दूँगा अब करो तो क्या करो इसमें भी कोई शक नहीं कि खुद को खोकर मैं खुद को पालूँगा कि खुद को खुद को खुद को बदके लोग है यहां पर जो पिछले कई सालों से ध्यान कर रहे हैं यह सरास्ते पर चल रहे हैं बहुत सारे लोग, almost सारे सो ऐसा कुछ भी नहीं है जो मैं आपको सिखा सकता हूँ या बता सकता हूँ क्योंकि जब यहां पर हम चलते हैं तो हर एक के experiences एक दूसरे से बिल्कुल अलग-अलग होते हैं तो मैं सिर्फ एक काम कर सकता हूँ या तो मैं आपकी जो questions है जो भी आप मुझसे पूछने वाले हैं उसमें से कुछ सीख सकता हूँ या फिर अपने experiences आपके साथ में शेयर कर सकता हूँ और वही आज होगा मैं अपने एक एक करके पने experiences आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ मैं भी फिजियो थेरापी के दॉक्टर के पास में जा रहा था थोड़ा सा पेंड़ा था मेरे बड़ अच्छे फ्रेंड है तो एक बड़ा सिंपल साथ उन्होंने मेरे से क्वेशन पूचाओ मुझे हसी आगे कहते कि यार रमायन में एक बात बताओ लक्ष्मान ने उसकी सूपनगा की ना काट दी कहते अगर आज के टाइम में गयो तो जेल में होता है अपने ये गया बिल्कुल ठीक है कि उसने किया तो गलती और इसे ही आप ग्रमायन में जाओ महावारत में जाओ यहां जाओ वहां जाओ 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 यहां भी जाओगे आपको कॉनफिक्स नजर आएंगे बहुत तरीके के conflicts नजर आएंगे कि एक तरफ ये कहा जा रहा है दूसरी तरफ ये कहा जा रहा है कि conflicts क्यों है क्योंकि ये कहानिया है ये कहानिया है और इन कहानियों में हम मतलब दूढ़ने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन हम मतलब डूढ़ने की कोशिश कर रहे हैं उसको लिटरली देख करके, कहानी के फॉर्म में एक बहुत बड़े मेसिज को प्रिजर्व किया हुआ है, उस कहानी को जब आप अन्फूर्ड करेंगे तो अंदर से एक मेसिज निकल करके आएगा, उस मेसिज को पकड़ना है, इन गरंथों के दीप में अगर आपको जाना है, तो पहले खुद को जानना हूँ, उसके बिना कहानी समझ नहीं आना है, एक एक बात जो रमायन में है, जो महाबारत में है, या बाइबल में है, या कुरान में है, वो सच है, देखने का नजरिया अलाग अलाग है, एक नजर से हम देखेंगे, वो ही चीज हमको गलत लगेगी, एक नजर से देखेंगे, हमको सही लगेगी, लेकिन है वो सब सच, जूट नहीं है, किस तरपे है वो जब आप अंदर जाओगे दीरे दीरे समझ आएगा कि राम है क्या हनुमान क्या है उसको वायू पुत्र क्यों बोला गया है मेडिटेशन में ब्रेथ का इतना बड़ा रोल क्यों बताया गया है जब ब्रेथ लंका में जाती है यह लंका क्या यही तो नहीं है कि यह शरीर जो सोने की लंका है सीता जो है वो कहीं हमारी कुंडलीनी शक्ती तो नहीं है जो रिसाइड कर रही है और जब हनुमान लंका में पहुचता है तो लंका में आग क्यों लगती है जब breath हमारी पूरी body को जलाती है तो तब क्यों बोलते हैं उसको यह क्यों बोलते है कि शरीर को तपाना पड़ेगा और तपाने से क्या होता है यह शरीर कहां जाता है बार यहीं क्यों लगना चाहिए रावन के कहीं और क्यों नहीं यहां पर ऐसा क्या है, इस चक्र में ऐसा क्या है कहिए अगनी का चक्र तो नहीं है, कहिए अगनी से रूप तो उत्वपन नहीं होता कहिए हमारा सारा रूप इसकी वज़े से तो नहीं है अगर यहां बाण लगा तो क्या होगा राम नाम में ज़्यादा ताकत है या राम में ज़्यादा ताकत है रमयाण में अगर आप ध्यान से देखोगे एक बड़ा मज़िदार इंसिडेंट है उससे आपकी पूरी रमयाण ढह जाएगी पाने की तरह वो क्या है? लोगों ने भगवान मना दिया राम को जबकि उस पूरी रमयाण में भगवान कुछ और है भगवान राम का नाम है ना कि वो इंसान है जिसकी बात की जा रहे एटीम है पॉइंट? एक बार उसका एक छोटा सा किस्सा है जब जा करके, वो पत्थर फैक रहे होते हैं, राम राम लिख करके, उसमें राम भगवान खुद जा करके, एक पत्थर को उठा करके फैकते हैं, समुद्र में, और वो डूब जाता है, क्या मतलब है, राम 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 आप बैठे वह हुआ, आप को झपकी लग गए, नीन रगी, आप सो गए हूँ, माइड क्या कर रहा है? वो जागा हुआ है, वो जहां चारा है, वहाँ ले कर जा रहा है, और बॉडी को इदर फोक रहा है, आप जचरी खारी थार, ज़ार, जपकिषाय कार रहा है. आप परिशान हो यह हो दो यह खेल है तो जैसी आप जाग जाओगे क्या होगा ड्राइवर को पता लग जागा कि भाई यह तो जाग यह है आप थोड़ा तरीके से चलाओ गाड़ी अब अगर उसको कहोगे कि तुने यह करना है तो वो यह करेगा वो करना है तो वो करेगा उस गाड़ी को जहाँ ले करके जाना है वहाँ ले करके जा सकते हो जो चाहे हो वो कर सकते हो यह है तो आप कौन हो जो पीछे बैटे हो आप मालिक हो मालिक नौकर बन गया और नौकर मालिक बन गया यह ज़ड़ है सारी की सारी प्रॉम्म स्वाल actually में ये है कि सबसे पहले तो कि spirituality है क्या क्या जो आदमी spirituality में है क्या वो materialistic world से cut गया हो सकता है हाँ हो सकता है ना हो सकता है, एक materialistic आदमी इस world में रहे करके एक spiritual आदमी जो पहाड पे जा करके चोटी पे बैठा हुआ है, उससे लाग गुने जाता spiritual हो और दूसी तरफ एक ऐसा आदमी जो अपने आपको spiritual कहता है किसी भी वे में वो बिल्कुली unspiritual हो, वो बिल्कुली materialistic हो तो सारा खेल यहाँ है There is no dividing line between spirituality and materialism यह सिर्फ हमारे मन के वहम है हम खुद अपनी एक imaginary, एक world create कर रहे हैं और create करके अपनी ego को बढ़ाने के लिए या तो हम बोल रहे हैं spiritual है, यह हम बोल रहे हैं कि हम materialistic है, आप किसी को दिखाने के लिए कर रहे हो या फिर सच में आप कट चुकिया उसमें रहते हुए गी जैसे कमल खिलता है कमल का क्या सिंबल है? कीचड के अंदर से कमल खिल रहा है क्या पुस तरहीं कैसे हो? और यह कीचड क्या है? कहीं यह दुनिया ही कीचड तो नहीं है और इसमें से खिलना, इससे अलका सा उपर उठना, क्या यही spirituality है? यह इसमें रमे रहना और इसको spirituality का नाम देना, materialistic चीज़ों का नाम देना, religion का नाम देना, भगवान का नाम देना क्या वो spirituality है? अभ्यास आपका राइट है आप कर सकते हो यही करना है बैराग्य आप नहीं कर सकते है वो होता है अपने आप अभ्यास के थू concentration किसी भी चीज़ पे, किसी भी काम पे चाहे बहार, चाहे अंदर आप कर सकते हो meditation आप नहीं कर सकते meditation में जा सकते हो कोई अगर आपको कहता ना कि मैं meditation कर रहा हूं इसका मतलब वो concentration कर रहा है ध्यान नहीं कर रहा ह। ध्यान में आप चले जाते हो जब कुछ करना ना पड़े अपने आप होने लग जाए तब आप ध्यान की उसमें हो अवस्था में अब ये विराग्य होता क्या है अगर आप किसी चीज को छोड़ने की कोशिश कर रहे हो तो आपको छोड़ने से attachment हो गई है इसको भी छोड़ना है चीज़ा छूटती कैसे है तो अब भ्यास करते करते एक एशिसे स्टेट आ जाती है जब आप आगे भढ़ते हो वर्टेン ड हो व्ल्ड़ने चीज़ा इसे चूटती है ऐसी स्पिरिचूल वर्ड़्में चूटती है आज आपके पास में साइकल है बाई कह स्कूटर है गाड़ी, बढ़िया गाड़ी है, बढ़िया, brand new गाड़ी, exchange होजेगी, गाड़ी आपको मिल गई, suppose Centro मिल गई, कल को कोई आता है, और बढ़ी आपको गाड़ी देता है, Honda City देता है, कर लोगे exchange, Centro से, कर लोगे, तो आपने क्या किया, Centro को छोड़ दिया और Honda City को पकड़ इसी को वेरागय बोलते है, जब भी हमको कोई बड़ी चीज मिल जाती है, तो छोटी अपने आप ही छूड़ जाती है, छोड़नी नहीं बढ़ती है, जिसके पास में सिर्फ बाइक है, उसको आप बोलोगे मिरको अपनी बाइक दे दे, आप अपनी जान लगा दोगे, आप फिर आप जट को नहीं छोड़ोगे, जब जेट से भी बड़ा कुछ मिल गया, तो जट अपने आप छोड़ जाएगा, ऐसे ही स्पिरिचुएलिटी में समझ आने की बाद है, पिरिचुएलिटी नहीं बट अंडेस्टेंग अप दी टूट, जैसे आपकी समझ भढ़ आती है, consciousness के स्तर के बढ़ने से, जितनी आपकी awareness, आपकी समझ, आपकी understanding, इस दुनिया की भढ़ती चली जाएगी, तो जो छोटी-मोटी चीज़े हो, अपने आपी छूटती चली जाएगी, छोटी नी पढ़ेगी, छोटी नी सकते, जब परम आनंद मिली गया, तो छोटी- मन शांत होगा, कुछ भी करने से, वो अच्छे करम है, जिससे भी आपका मन अशांत होगा, या दूसरों का मन अशांत होगा, वो बुरे करम है, अगर इसका मैं base बताओं, base, कि क्या करना है और क्या नहीं करना, जो भी इस category में fall होता है, वो अच्छे करम है, जो इस category से बा कई वागी सारे विचार आपको बाले 13 तो कि नहीं सवाल उठाइ की मैं कौन हुँ कहां से आया हूं कहां जाने वालाτοैसिस इस आच्छा कोई करम नहीं इस दुनिया में इसको पकड़ करके रखो जब तक यह सवाल आपके अंदर है आप अच्छे गरहम कर रहे हो जिस दिन इस सवाल आपके अंदर से निकल गया आप उराई के रास्ते पर अपने आभी चल पड़ोगे चलोगे नहीं चलने लग जाओगे दूसरा क्या है सेल्फ कंट्रोल जो करने से आपका सेल्फ कंट्रोल भड़ रहा है किसके उपर अपनी दस इंदरियों के उपर जो वारी पांच ग्यानेंदरियां है पांच करमेंदरियां है और एक दश इंदरी जिसको बोला गया है माइंड अगर सिंपल भी में देखा जाए तो इस 11 के भार और कुछ भी नहीं है सिर्व इन 11 पर आपको गंट्रोल करना है जोई लोग नहीं कर पा रहे है और example, एक आदमी कहता है कि मैंने swimming सीख ली, कहां सीखी? पानी के भार, पानी के भार, तब पता लगे है उसको swimming आती है नहीं, जब वो पानी के अंदर जाएगा, तो जब वो इंदरियां आपके ओपर हावी होती हैं, तब उस समय आपको अपनी willpower को, अपनी इच्छा शक्ति जो इच्छा शक्ति की है, उसी की है, अंदर जो है, उसकी इच्छा शक्ति को ले करके सामने आना है, और उस समय धीरे-धीरे अगर आपका अपने ओपर कंट्रोल आता चला गया, एक ऐसी स्टेट आजेगी, जब आपको कंट्रोल करना नहीं पड़ेगा, ये सब दस की दस इंदरी आपके कंट्रोल में होगे, चाहोगे तो करोगे, चाहोगे तो नहीं करोगे, चाहोगे तो यहां से कुछ आएगा, चाहोगे तो नहीं आएगा, और एंड में जो 11 इंदरी बच जाएगी, जो सबसे ज़्यादा पावफुल है, वो है माइड, दीरे-दीरे जब य उसके बाद में जब यह माइन्ड आएगा आपके स्वामने निकल कर गे, which is very powerful, बहुत पाफुल है, युकि आपकी सारी पावर्स इस माइन्ड के अंदर है, सारी पावर्स, और इसके युद्ध को, इस माइन्ड के साथ के युद्ध को, बोला गया है, रमायण और मावारत इस युद्ध की बात है यह कुरूप चेतर है ना यह बॉडी ही कुरूप चेतर है यही सोने की लंका है इसको जलाना है इसी के अंदर युद्ध होने है तरह तरह के युद्ध होने है अब उस युद्ध को कैसे लड़ना है यही अभ्यास है यही spirituality और इस युद्ध को लड़ करके कैसे जीतना है जो आप जीत जाओगे तो धरम की स्थापना अपने आप हो जाएगी कर दे ही नहीं पढ़ेगी उसी को धरम बोलते हैं तब तक जब तक के आप नहीं जीतते हैं को इस युद्ध को तब तक सब इमाजीनेशन हैं इमाजीनेशन है अधरम में हम धरम की बात करते चले जाएंगे और कहेंगे अम धरमात्मा है आरे ना भाई ना कर्विन एक साल पहले मैं दरम चाला गया था और आप जा करके एक पहाड है जहां पर कोई गाड़ी नहीं जा सकती वहां से 20 मिनिट पैदल चलके जाना होता है और वहां पर जा करके एक होटेल बना हुआ है वहां पर अपनी सांसों की भी आवाज शोर सुना ही देती है तो मैं 10 दिन तक वही था और मैं बैठा हुआ बहार ध्यान करने के शाम को कड़ने बैठा था करीबन 4-5 बजे और 7-8 बज गए 9 बज गए मुझे नहीं पता कितना क्या टाइम हो रहा था रात हो गई थी रात होते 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 वहां पर बहुत तेज मेरे कानों के अंदर एक जिंगूर की अवाज सुनाई देने लिए जिंगूर पता है सब को क्या होता है जंगल में नहीं होता हो गर करके वह आवाज आती है उस अवाज को मैंने देखना शुरू किया देखना मतलब मन की आँखों से देखना एक आँख से देखना जिसमें और दिखी और दिखी उसके अंदर कई आवाजे थी उस एक जिंगुर की आवाज में बहुत सारी आवाजे थी उस आवाज को तोड़ा तो समझ आया है कि यह एक आवाज नहीं है एक लग रही थी एक नहीं है उसके अंदर बहुत सारी आवाजे है जैसे एक वीडियो देखत कि यह हो क्या रहा है, फिल्म चल कैसी रही है, तो जैसा आप फिल्म के वारे में सोच रहे हो, और जो फिल्म है, उसमें फर्क आता चला जाए, ऐसे ही आवाज में है, ऐसे ही हर चीज में है, ऐसे ही स्मेल में है, हर चीज में है, जो भी हमारी इंद्रिया है, जो हम सोच रहे ह होते हैं जैसे हमको दिखरा होता है वो कुछ और होता है रियालिटी कुछ और होती है हमारी माइंड की परसेप्शन होती है जो इसको इंटर्प्रेट करके वो साउंड को देती है जैसे मेरा ध्यान उस आवास पे जा रहा था वो एक्सपैंड करती चली जा रहे द्यान अटा महसे दूसरी वाज की तरफ आया जो बेस था जिस आवाज की ओपर ये अवास बाहरा हैं तो घ्रता 해接下來 है नहीं आए बहुत सारी वाजज थी जो आवाज एक उस और वाज बेसे निकल करके आ रही थी उसी में से आई उसी में से गई उसी में से आई उसी में से गई उसको भी देखना बंद गिया तो मैं भी नहीं था कुछ नहीं था कुछ तो अब इस experience में मुझे क्या समझा है यह चीज हो गई और कई बर क्या होता है कि वह चीज हो जाती है यहीं पर self inquiry का बहुत बड़ा रोला था जो मैंने आपको कहा ना self inquiry हर चीज को समझना है सिर्फ experience नहीं करना उसको समझना भी है कि क्या है क्यों है कैसे है क्या हो रहा है कैसे हो तो उस समय नहीं समझ आया उस समय थो बस यह experience register हो गया लेकिन जब बाद में इसके बारे में मैंने समझने किकोशिश करी तो मेरे को दो चीज़ें मोटी-मोटी समझ में आई एक ये कि जब भी हम अपना ध्यान किसी भी चीज़ की तरफ लगा देते हैं चाहे वो आवाज हो, चाहे वो लाइट हो, चाहे वो कुछ भी हो आवाज है, इसलिए मैं उस आवाज को सुन रहा हूँ जब कि सचाई क्या थी? कि मैं सुन रहा था, इसलिए वो आवाज थी अब इसको आवाज से हदा करके कहीं और डाउते हैं आप हो, इसलिए मैं आपको नहीं देख रहा हूँ मैं देख रहा हूँ, इस वज़े से आप हो नहीं तो आप हो ही नहीं उसमें सिर्फ आप नहीं हो, मैं दी यह सब एक ही है, अलग नहीं है आप भी जो देख रहे हो, चाहे अपने आपको देख रहे हो शीशे में चाहे इनको देख रहे हो, चाहे मुझे देख रहे हो मैं हूँ नहीं आप देख रहे हो, इस वज़े से मैं आपको दिख रहा हूँ जहां आपने देखना बंद किया यह हो गया जो मैं आपने experience के base पर आपको बता रहा था practically समझना है कैसे होता है scientifically समझना है कैसे होता है quantum physics को study करना शुरू करतो quantum physics के बारे में किसी ना सुना है science है कोई spirituality नहीं है कोई theoretical बाते नहीं है यही जो बात मैं आपको बोल रहा हूँ observer effect बोलते हैं इसको जब कोई देख रहा है तो matter है यह matter है नहीं देख रहा है तो सिरफ waves है उड़ जा है जो बहे रही है देखने से सब चीज़े materialize होती चली जा रही है बंती चली जा रही है तो मैं आपको देख कहां रहा हूँ और कौन देख रहा है क्या आप सच में हो या मेरी सिरफ एक imagination हो इसको मैं एक simple example के थूँ simple जिसको कोई छोटे से छोटा बच्चा भी समझ सके और बड़े से बड़ा आद्बी भी समझ सके किसी भी state में हो वो meditation में बिगनर लेवल पे है या बहुत advanced लेवल पे है वो समझ जाएगा कोई भी समझ सकता है इसके लिए मुझे एक volunteer चाहिए जो यहाँ पर आना चाहें anybody आप आखे बंद कर लेजिए अब ना जो जो मैं कहूंगा उसको आपको इमाजिन करते चले जाना है अब जो मैंने अभी आपको कहा है ना उसका live आप एक example देखने वाले है live example अपने सामने कि basically क्या होता है क्या खेल है यह यह माया है क्या करम क्या है धरम क्या है मोक्ष क्या है मुक्ति क्या है जनम क्या है मरल क्या है, life क्या है, death क्या है, after death क्या है, before life क्या है तो सब कुछ है इसके अंतर अगले 10 मिनिट के अंदर अंदर, सब clear होता चलाए अब यह माँ समझे नहीं को इनको अबाम में उडाने वाला हूँ जादू नहीं है वाई आप इसे कितने लोग सपने देखते हैं, रात को सूते समय सब देखते हैं जब आप सपना देख रहे होते हैं तो सपना सच लग रहा होता है यह जूट लग रहा होता है सच लग रहा होता है सपने कैसे आते हैं, यह देखना है अपने को कुई न कोई अंडर डिजार होता है तब ही आगगार बहुत बार आप देखेंगे कि जो सपना है हो बार की बिखिडियटीडे यह आता है जो आ रियालिटी नहीं कर पारे है सपने मि करने की कुशिश कर रहे है होताहे सब कर के सा甲 हुआ कई अब सदै कर्ट सा ghosts लड़का हूँ और बिल्कुल वैसा ही जैसा कि ये बनना चहती है जिसकी बोड़ी बहुत स्ट्रॉंग है बिल्कुल आब्स वाब्स ये वो और बिल्कुल फिट फिजिकली फिट और एक बोट के उपर समुद्र के बीच में जा रही हूँ मैं ऐसे खड़ी हूँ और हवा चल रही है सामने से इतनी देर में इनकी नजर पड़ी एक मचली के उपर एक मचली बढ़ी सुंदर सी मचली गोल्डन कलर की वो मचली जा रही है जबकि क्या वो इंसे अलग है वो मचली क्या है वो भी तो इनी की imagination है अब इसको ध्यान से समझदा एक एक करके layers आती चली जाएंगे, layers खुलती चली जाएंगे simple है लेकिन बहुत deep है अब वहां से क्या हुआ कि जैसे ही मचली को देखा, तो मचली को देख करके एक ख्याल आना जायज है यार, इंसान होने की बजाए, ये लड़का होने की बजाए, अगर मचली होता तो समुद्र के नीचे की दुनिया जा करके देखता बिना कोई मास्क लगाए, बिना कुछ करे, ये भी एक दुनिया है, मजा आ जाता, कामना उठ गई, desire उठ गया desire is the root cause of existence, ये ही कर्म है, जहां desire उठा, कर्म हुआ, अब जैसे ये desire उठा, immediately उसी मचली के अंदर, पेट में ये पहुच गई और सपने में time और space नाम की कोई चीज नहीं है, जो हमारी real life में चीजे 50 साल में होती है, वो सपने में 50 सेकेंड में हो जाती है तो क्या हुआ, immediately इनके अंदर वो आया, उसके अंदर पेट में वो पहुची और वहां से वो निकली और फटा-फट से बड़ी हुई और तयायर रही है अब ये क्या बन गई? मचली, अब उस लड़के को भूल गई अब ये मचली है, और मचली की दुनिया देख रही है मचली की नजर से दुनिया को देख रही है चाहे उस लड़के को देख रही है, चाहे समुद्र के अंदर देख रही है, चाहे यहाँ चाहे, वहाँ चाहे, वहाँ वहाँ अब इनके अंदर desire उठा है, मचली है golden color की बड़ी सी, अच्छी सी, सुन्दर सी मचली जा रहे हैं, जा रहे हैं, जा रहे हैं एकदम से इनकी नजर बढ़ी कि यहां पर एक और मचली है जिसके साथ में उसके दो छोटे-छोटे बच्चे है और उसने कहा कि यार काश मेरे भी दो बच्चे होते हैं बड़ा सिंपल सा desire है उठे का यह अगर सपने की आप घहराई में जाओगे, ऐसी तो सपने बनते हैं बस यह हैं कि हम उसको देखते नहीं है हमें पता नहीं लग रहा हो था कैसे बन रहा है कि कैसे बनते हैं एक सपने में से एक सपना बना जहां पर यह लड़का है वहां पर से एक सपना बना जहां पर यह मचली है और और मचलियों को और उनके बच्चों को उसकी फैमिली को देख करके इनके अंदर एक और डिजायर उठा है कि मेरी भी फैमिली ओनी चाहिए, जैसे है डिजायर उठा, उनके प्रिजी आपर अब ये HOW ये भी दू मछलियों के साथ में तहर रही है, और क्या बोला या उनोंने ये तोनों मछलिय ये बिक月कोमेरा नहीं मेरी पाक ही कोई मेरा नहीं उसके लिए आज की जो reality है वो क्या है? सपने के अंदर इस layer के अंदर कि ये जो दो बच्चे हैं ये मेरे हैं जब कि सब कुछ ही इनका है समझ गए? क्या हो रहा है? वो लड़का भी यही है, मचली भी यही है, सब कुछ यही है अब एक दिन एक शिकारी आया और उसने आ करके काटा फैका और काटा जा करके, ये तो बड़ी थी, ये तो बच गई इन्होंने देखा एकड़म से लेकिन जो बच्चा है, जिससे आपको इतना प्यार है जिसके साथ पता नहीं कब तक आप खेलते रहे खेलते रहे आपका जो बच्चा है, एक एक बच्चा है, दूसरा वो रोने लगा जो दूसरी मचली है और आप उसको देख रहे हो, अपने बच्चे को आप बचाने की कोशिश कर रहे हो, उस काटे से लड़ रहे हो अपने आपको उससे जा करके टकरा रहे हो ही कि कौन है मैंने किसी का ज़िए जू मेरे बच्चे को मार दियाbul अच्छी खेल रही थी अपने बच्चे के सास्प में क्या दिक्कत थी कोई दिक्कत थी त्म क्यों आ करके शिकारी ने मारा मेरे बच्चे को क्यों मारा और इनके अंदर गुसा भर गया बयाना गुसा बदला लेने की भावना आई कि मैं उस शिकारी को छोड़ू ही नहीं ऐसे होगा अगर रियल लाइफ में इमाजिन करो अगर आप में से किसी के बच्चे के ऊपर कोई आफ डाल दे हैं आप क्या गरोगी तो करोगे ना गुसाना जाएस है आपको को मैं नहीं छोड़ूगा मेरे बच्चे को कैसे मारा यस सले जै के साथ में तो सपनों की एक लेयर में से दूसरी लेयर में से एक और लेयर निकल गई और हर लेयर अपने आप में complete universe है एक complete दुनिया है और जैसे ही ये कामना उठी जैसे ही ये desire उठा इनके अंदर इमीजियोटली ये यहाँ से हट करके कहा पहुच गई एक लडी थी जो पर इस्जाम今回 होने वाली थी सीध उनकें कोक में पौच गई उनके अंदरमा मरा उस शिकारी को और शिकारी मर गया और अब हुआ क्या कि वो शिकारी जिसने एक मचली के बच्चे को मारा था वो काटा फैका था वो कौन था वो ही आदमी जो सनाव पे चल रहा था समझा रहे हैं वो पहला यहां से यह क्या बनी थी एक लड़का बनी थी इसकी बॉड़ी बहुत स्ट्रॉंग थी जो बोट पे जा रहा था क्या था वो वो ही तो शिकारी था वो ही तो है वो शिकारी जिसको बूड़ा होने के बाद में मारा गया है वो भी यही और वो भी वो ही और वो भी वो ही और वो भी वो ही आप सबसे मज़एदार चीज्ए आप एक अंक बंद करिया है। यह जो पूरी दुनिया रहे हैं यहां से यहां से यहां से यहां से यहां कि अहले inhalation है ? इनके अंदर हैं ? ना ? इनके अंदर ही दो है तो अभी यह पर जो कूझ चल रहा है मेरा स्पाइ्पल सवाल ये है कि ये कहा है आपको ये तो समझ आ गया कि आगे तक की जıtनी चेन थी वो सब इनके अंदर ही है कि पीछे की चीए कहा है कहा है जहां पर टाइम और सपेस नाम की कोई चीज नहीं है यही सवाल है जो आपको अपने अंदर भरना है, अपने अंदर डालना है, यह आपको एंड तक ले जाएगा, एंड तक ले जाएगा कि अगर मेरे सपनों की दुनिया में मैं यहां से वाँ वाँ से वाँ वाँ से वाँ वाँ से वाँ जा टाइम भी क्रियेट हो रहा है, स्पेस भी क्रियेट हो रहा है हो सकता है हो सकता है कि जो कुछ मैं कह रहा हूँ उस सब बक्वास हो हो सकता है उसमें कुछ सच हो उसका जवाब सिर्फ आपको अपने अंदर जा करके मिलेगा बाहर से नहीं मिल सकता I don't believe in the word God I believe in God which is nameless for example एक आदमी है जो यहाँ पर पहुच गया और अपने आपको शीशे में खड़े हो करके देख रहा है खड़े आप भी वही हो देख आप भी रहे हो फर क्या उस शीशे पर धूल जमी हुई है अब उसकी सारी धूल हट गई अब वो खुद को देख रहा है खुद के निराकार रूप को देख रहा है जो बेस है हर चीज़ का सब कुछ बदल रहा है लेकिन वो नहीं बदल रहा वो भई का भई है बिल्कुल स्टिल है और उसी के अंदर सब कुछ हो रहा है और आप जब उसको देख रहे हो तो कोई उसको देख करके बोल रहा है कि ये परमात्मा है कोई कह रहा है कि हम इसके बच्चे हैं बिल्गूर ठीक है, क्यों नहीं है ये कहना गलत होगा गलत क्यों है, यहीं से तो आप आये हो न उसी reflection में जब खुद को देख रहे हो जब आप खुद के दर्शन कर रहे हो तो आपको यह लग रहा है कि वह अलग है क्योंकि आप खुद को अभी नहीं देख सकते लेकिन जिस purity में जाकर कि last state में आप खुद को देख रहे हो तो आप खुद ही हो deeper realization आपको है लेकिन आपको लग रहा है कि इसके beyond भी कुछ है तो कोई कह रहा है कि यह भगवान है जो दिख रहा है जो निराकार है जो यह है जो वो है और वो बिल्कुल ठीक कह रहा है तो कि अब वो depend करता है किस way में कह रहा है कोई कह रहा है भगवान ने दुनिया बनाई है बिल्कुल सच है भगवान ही रहा लेकिन भगवान ने बनाई है भगवान में से जो निकला उसने बनाई है वो भी तो भगवान ही है वो भी सच है जूट किसे कहोगे कोई कह रहा है अहम ब्रहमस्मी अनलहक I am that कि मैं ही वो हूँ वो भी सच है कहने का तरीका अलग अलग है कहने का तरीका थोड़ा सा अलग अलग है सब सच है जूट कुछ भी नहीं है कहने का तरीका अलग अलग है जो भक्ती में जाकर के डूप करके बोलेगा वो कहेंगा परमात्मा है जो ग्यान में जा करके डूप करके बोलेगा साक्षाद देख करके बोलेगा वो कहेंगा रहे हैं तो मैं खुदी हूँ बाते किसी ने भी गलत नहीं कही ना जीजस ने ना इस ने ना उस ने किसी ने गलत नहीं कही सबने ही की बात कही है, लोगों ने क्या किया, बातों को छोड़ दिया, और अपनी कामनाओं को पूरा करने के लिए, भगवान को यूज कर रहे है, कि है भगवान मेरी ये कामना पूरी करो, वो करो, वो करो, जब भगवान क्या करा है, कामनाओ को छोड़ो, उसको नहीं समझ कि परम उसमें कैसे जाना है उसमें कैसे जाना है उसमें कैसे जाना है उसमें कैसे जाना कुछ नहीं बख्ति का मतलब नहीं समझा ग्यान का मतलब नहीं समझा बख्ति क्या है वो अवाज जो ना बन रही है, ना मिट रही है, चौबिस घंटे चल रही है, जिसको अभी मैं सुन रहा हूँ, बोलते वक्त भी, चुप होते वक्त भी, सपने में भी, उठे में भी, गहरी नीद में भी, इस आवास का सिम्रन करना, इस साउंडलेस साउंड का सिम्रन करना, इसको पकड़ना ही अभ्यास है, इसको पकड़ना ही भक्ती है, इसको जानना ही ग्यान है, और इसकी तरह भढ़ना ही कर्म है, और कुछ नहीं है, इसके बाहर और कुछ नहीं है, लोग नाम अलग अलग दे और अवल्ग नामें उलजगाई हैं और वो यह नहीं सबाझ पा दो अब शीज को अश्क THE कर सकते इस चीज को आपका मांड एकसेप्ट नहीं कर सकता क्योंकि जैसे आफ युद ने आपके इस बात को पूरी तरीके से एकसेट कर लिया तो दो दिन नहीं अगले ही सेकिंड में आप यहां से निकल करके फुर महां पहुंच जाओगे कोई कि दूर्वत ने कुछ नहीं है लेकिन एक्सेट कैसे करें उसने एक्सेट कर लिया तो माइंड का अपने घुटने टेकते हैं और फिर उसके अंदर से आवाज आए कि यही प्रभू है यही भगवान है मैं क्या गरूँ भईया मैं अपने हतियार डाल दिये अब आगे और कुछ नहीं है तो माइंड सरेंडर कर देगा इंदरियां सरेंडर कर देंगी आप सरेंडर कर दोगे जब सरेंडर कर दोगे जैंड में देखोगे सिर्फ आप ही रह जाओगे झाल झाल